Hello everyone, welcome to science and fun class 10। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था लाइफ प्रोसेसेस लेक्चर 2 और पूरा न्यूट्रिशन का टॉपिक हम लोगों ने कवर कर लिया था। आज हम लोग लेक्चर 3 में पढ़ने वाले हैं respiration. Respiration plants as well as humans दोनों में ही हम लोग आज टॉपिक को कवर करेंगे पूरा डिटेल में। So let's get started without any delay. आज हम लोग पढ़ेंगे Respiration का टॉपिक। सो Respiration सबसे पहले होता क्या है? अब देखो, लास्ट लेक्चर में, लास्ट टू लेक्चर में आप लोगों ने न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ा, पूरा डिटेल में पढ़ा। इतना तो आप लोगों को अब पता चल ही चुका होगा कि न्यूट्रिशन का बेसिस क्या है, आप क्यों न्यूट्रिशन लेते हो, क्यों वो आपके लाइफ का एक प्रोसेस है, क्योंकि उससे आपको एनर्जी मिलती है, उसी से आपके बॉडी के जितने भी सेल्स हैं वो सारी एक्टिविटी कर पाते हैं, हर एक सेल के पास एक, अ, एटीपी का फॉर्मेशन हो पाता है, ठीक है। लेकिन न्यूट्रिशन का प्रोसेस बिना Respiration के बिल्कुल अधूरा है। जब तक आपको Respiration नहीं पता होगा आप ये समझ ही नहीं पाओगे कि आपने जो खाना खाया वो एक्चुअल में कैसे एटीपी के सिंथेसिस का एक प्रोसेस बन गया और कैसे आपकी बॉडी को उस खाने से एनर्जी मिली। So respiration is all about that. First of all, it is the oxidation of the food material. Oxidation means what? जब हम, अ, आपको इतना तो पता होगा ना कि किसी भी चीज़ को जलाने के लिए, बर्न करने के लिए ऑक्सीजन रिक्वायर होता है, यानी कि oxygen is required for combustion और बर्निंग, ये तो आप लोगों को पता ही है। सो, जब ऑक्सीडेशन होता है फूड मटेरियल का तो एक तरह से हम ये भी कह सकते हैं कि food material is getting combusted और it is getting burned. Okay, तो जैसे मान लो आपने अपने खाने में बहुत सारी कैलोरीज इंटेक कर ली, तो कहते हैं ना कि कैलोरीज बर्न करना ज़रूरी है, उसके लिए क्या करना होगा, आपको रनिंग करनी होगी, कोई फिजिकल एक्टिविटी करनी होगी। That means कि आपका रेस्पिरेटरी रेट आपको बढ़ाना होगा। जितना ज़्यादा ऑक्सीजन आप इंटेक करोगे through your nostrils, through your respiratory organs, उतना ज़्यादा वो कंबशन हो पाएगा, उतनी ज़्यादा कैलोरीज बर्न हो पाएगी। So this process is known as oxidation. Oxidation और बर्निंग, ऑक्सीडेशन और burning of the food material in cells to release energy for various life processes. इस सेंटेंस से भी आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी नहीं मिल पाएगी जब तक आप पूरा का पूरा प्रोसेस नहीं समझोगे कैसे ऑक्सीडेशन हुआ फूड मटेरियल का, और फूड मटेरियल का ऑक्सीडेशन होने के बाद हर सेल के पास कैसे एनर्जी पहुँची ताकि आपके लाइफ के बहुत सारे प्रोसेसेस कैरी आउट हो सकें। तो वो सारी चीज़ें हम लोग आज के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। So some organisms use oxygen to break down glucose into carbon dioxide and water. Some do not use oxygen. तो हम किस टाइप के ऑर्गेनिजम्स में आते हैं? वी आर एरोबिक ऑर्गेनिजम्स जो ऑक्सीजन को यूज करते हैं ताकि वो अब हमारे अपने, अ, फूड मटेरियल का ब्रेकडाउन कर सके और उसे कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर में कन्वर्ट कर सके, राइट। सो दो तरह के ऑर्गेनिजम्स जिनके बारे में यहाँ पर सेकेंड लाइन में, सेकेंड सेंटेंस में लिखा हुआ है कि कुछ ऑर्गेनिजम्स ऑक्सीजन यूज करते हैं ग्लूकोज के ब्रेकडाउन के लिए और कुछ ऑर्गेनिजम्स नहीं यूज करते। तो ऐसे दो ऑर्गेनिजम्स को बोला जाता है aerobic and anaerobic respectively. Now <coughs> अब देखते हैं Respiration के क्या टाइप्स होते हैं, किसमें किसमें किस तरह का Respiration पाया जाता है। So in all types of respiration जो सबसे पहला स्टेप होता है Respiration का वो होता है ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज। अब ये ग्लूकोज कहाँ से आया, कोई बता सकता है आप में से? अरे यार, जब प्लांट्स अपना फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कैरी आउट करते हैं तो ग्लूकोज ही तो बनाते हैं। Six carbon molecule, six carbon molecule, C six H twelve O six, this is glucose, one molecule of glucose, right? तो यही ग्लू, और मान लो ह्यूमंस की बात करते हैं तो हम भी ग्लूकोज ही स्टोर करते हैं ना हमारी बॉडी में in the form of glycogen, चाहे किसी भी फॉर्म में हम लोग स्टोर कर रहे हों, पर ग्लूकोज ही एक ऐसा प्रोडक्ट होता है जो हमारे न्यूट्रिएंट से हमें मिल रहा होता है और जिसके ब्रेकडाउन से हम Respiration का प्रोसेस आगे बढ़ाते हैं। तो Respiration का सबसे पहला स्टेप जो होता है वो होता है बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज है उसको कन्वर्ट करना, उसका ब्रेकडाउन करना और बनाता है कौन सा प्रोडक्ट, बन जाता है पाइरुवेट। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि glucose is broken down into pyruvate in the first step of the process of respiration. Now it takes place in cytoplasm. Cytoplasm कहाँ पर प्रेजेंट होती है? लास्ट ईयर पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ में। एक सेल है, ठीक है, सेल के अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स हैं। वो सारे सेल ऑर्गेनल्स कहाँ पर फ्लोट कर रहे हैं? वो जो फ्लूइड, वो जो मैट्रिक्स, वो जो मीडियम होता है सेल के अंदर जिसमें सारे सेल ऑर्गेनल्स प्लेस्ड होते हैं, उसी को कहते हैं साइटोप्लाज्म। यानी कि Respiration का जो पहला प्रोसेस होगा, जो पहला स्टेप होगा, यानी कि ऑक्सीजन के मीडियम से breakdown of glucose into pyruvate, ये वाला step will take place inside the cytoplasm of the cell. कौन से सेल्स? बॉडी के हर एक सेल्स बेटा, सारे ही सेल्स में ऑक्सीजन के मीडियम से ब्रेकडाउन होता है ग्लूकोज का और वो कन्वर्ट हो जाता है पाइरुवेट में। Pyruvate is a three carbon compound.
Now anaerobic respiration जो अभी जस्ट मैंने आप लोगों को बताया, दो तरह के ऑर्गेनिजम्स होते हैं। एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो ऑक्सीजन को यूज करता है ताकि वो रेस्पिरेशन कर सके और carbon dioxide and water release कर सके, और दूसरे तरह के ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको ऑक्सीजन की नीड नहीं होती है। They do not require oxygen to break down their food material and convert them. ठीक है, तो बिना ऑक्सीजन के यूज किए अगर वो रेस्पिरेशन करते हैं तो उस तरह के रेस्पिरेशन को बोला जाता है anaerobic respiration. So it is a respiration in the absence of air, यानी कि ऑक्सीजन के एब्सेंस में ही वो रेस्पिरेशन कर पा रहे हैं। उस तरह के रेस्पिरेशन में जो एनर्जी रिलीज होती है ना, कंपैरेटिवली वो लेस होती है, इट रिलीजेस लेस एनर्जी। और जो एरोबिक रेस्पिरेशन कर पाते हैं, जो उस तरह का रेस्पिरेशन करते हैं जिसमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, उस रेस्पिरेशन में ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है। सो ईस्ट, ईस्ट आप सबको पता है क्या होता है। Yeast is a type of fungus, unicellular organism होता है फंगस की कैटेगरीज में। तो ईस्ट में क्या होता है, जो पाइरुवेट है वो कन्वर्ट हो जाता है इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में। अगर हम एरोबिक रेस्पिरेशन की बात करें, यानी कि जिस रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होता है, तो ऐसे रेस्पिरेशन में पाइरुवेट के बाद जो कन्वर्जन्स होते हैं in the presence of oxygen बनाते हैं क्या, carbon dioxide plus water. But in anaerobic respiration जहां पर एब्सेंस ऑफ एयर होता है वहां पे बन जाता है इथेनॉल। एंड इथेनॉल कौन सा कार्बन कंपाउंड है, टू कार्बन कंपाउंड है, है ना, C two H five O H. ठीक है, तो इथेनॉल एक तरह का अल्कोहल होता है, तो वो अल्कोहल प्लस कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है। और ये प्रोसेस ड्यूरिंग फर्मेंटेशन होती है। फर्मेंटेशन क्या प्रोसेस है? Fermentation is a breaking down of some substance to release alcohol. ठीक है, अब देखो, अब एक एक्स्ट्रा पॉइंट्स मैं आप लोगों को बताती हूँ। अब जैसे जितनी भी बेकरी इंडस्ट्री है जहाँ पर बेकिंग होती है, केक्स बनते हैं, ब्राउनीज, ब्रेड्स बन रहे होते हैं, ठीक है, और उसके अलावा भी इडली है, डोसा है, जहाँ जहाँ पर भी ऐसे फूड मटेरियल का प्रोडक्शन होता है जिस फूड मटेरियल में पफीनेस आती है, मान लो ब्रेड है या मान लो केक है, स्पंज की तरह होता है ना, वो बहुत सॉफ्ट सा होता है, उसको आप थोड़ा सा प्रेस करोगे फिर हटा दोगे तो फिर वो वापस से उसी शेप में आ जाएगा, स्पंज की तरह वो होता है। तो वो स्पॉन्जीनेस कहाँ से आ रही है? वो स्पॉन्जीनेस आ रही है ईस्ट की वजह से। ईस्ट उसमें एक्ट करेगा और ईस्ट की वजह से क्या रिलीज होगा? कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा, और वही कार्बन डाइऑक्साइड ट्रैप हो जाता है उस बेकरी प्रोडक्ट्स में, जिसके वजह से स्पंजीनेस आ जाती है, वो सॉफ्टनेस आ जाती है। अब अगर बात करें ब्रूरी इंडस्ट्री की, ब्रूरी इंडस्ट्री यानी कि उस इंडस्ट्री में जहाँ पे अल्कोहल्स, जो सारे शराब एंड यू नो ड्रिंक्स वगैरह बनते हैं, तो वो उस इंडस्ट्री में भी ईस्ट का ही यूज़ किया जाता है ताकि वो उसे फर्मेंट करके अल्कोहल का प्रोडक्शन कर सके। वही अल्कोहल जो यहाँ पे फर्मेंटेशन में लास्ट प्रोडक्ट के फॉर्म में आपको मिल रहा है, ठीक है। इसी के अलग-अलग फॉर्म्स भी होते हैं और इसे डिस्टिल किया जाता है, कुछ नॉन डिस्टिल भी होते हैं, वो आप लोग हायर क्लासेस में पढ़ोगे। थोड़ा एक्स्ट्रा पॉइंट था, मुझे लगा शेयर कर देती हूँ तो कर दिया। नाउ कभी-कभी क्या होता है, there is no oxygen in our muscle cells. अब देखो एनारोबिक रेस्पिरेशन के टॉपिक में हमारे बारे में भी कुछ बात की जा रही है। क्या बात की जा रही है? कभी-कभी आपने नोटिस किया होगा, अगर बहुत दिन तक आराम फरमाने के बाद आप किसी दिन अचानक से जोश में उठ जाते हो, नहीं आज मुझे वेट अपना लूज करना ही करना है, आज मैं बहुत ज़्यादा रनिंग करूँगा या फिर आज मैं इतना ज़्यादा जिम करूँगा, इतनी देर तक मैं एक्सरसाइज करूँगा, आज ही देख लेना मेरा पाँच के जी वेट तो लूज़ हो ही जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो क्या करते हो आप, अचानक से जोश में उठते हो, बहुत ज़्यादा रनिंग करोगे, कार्डियो करोगे, सिटअप्स, पुशअप्स, जो भी मन करेगा करते रहोगे, ठीक है, बहुत देर तक। ऐसे में क्या होता है, उस सडन फिजिकल एक्सरसाइज की वजह से, उस सडन फिजिकल एक्टिविटी की वजह से आपके मसल सेल्स में जितने भी ऑक्सीजन थे वो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो गए, यूज्ड अप हो गए। और उसके बाद in the absence of oxygen, due to lack of oxygen, आपके मसल में लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन होना शुरू हो जाता है। Pyruvate is getting converted into lactic acid, और वही लैक्टिक एसिड जब मसल सेल्स में धीरे-धीरे करके एक्यूमुलेट होता है, तब आपको ध्यान होगा कि ये जोश जब ठंडा हुआ आपका, जब आपकी सारी एक्सरसाइजेस बंद हुई, रनिंग बंद किया आपने, वापस घर को लौटे एंड थोड़ा सा आराम किया बेड पे जाके, फिर बेड से उठा नहीं जाता। उसके बाद पता चलता है कि आपके पूरे बॉडी में मसल्स में कितने क्रैम्प्स हो रहे हैं, कितना पेन हो रहा है। आपको लगता है अच्छा ये पहला दिन था हमारा जिम का या फिर रनिंग का, डेली करेंगे तो हो जाएगा, दैट इज ट्रू। पर क्यों पहले दिन पे ही ऐसा हुआ? क्योंकि आपकी बॉडी तैयार ही नहीं थी उतना ऑक्सीजन को यूज़ करने के लिए, और अचानक से ही सारा ऑक्सीजन यूज अप हो गया, जिसके बाद भी आपको एनर्जी की रिक्वायरमेंट थी। उस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए पायरुवेट जल्दी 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 कन्वर्ट करता है लैक्टिक एसिड में, और प्लस एनर्जी भी रिलीज करता है, वही एनर्जी जो आप यूज़ करते हो ड्यूरिंग दैट फिजिकल एक्सरसाइज। लेकिन साथ में जो वो लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन हुआ, उसके वजह से आपको मसल्स में क्रैम्प्स आने लग गए।
अब आपको पता चल गया होगा। और फिर उसके बाद दो दिन तक कोई एक्सरसाइज नहीं, कोई रनिंग नहीं, सारा जोश ठंडा हो जाता है, वेट लूज करने का सारा मोटिवेशन खत्म हो जाता है, क्योंकि इतना पेन होता है और वो चीज़ बहुत धीरे धीरे करके ही जाती है। एक बार लैक्टिक एसिड एक्यूमुलेट हो गया मसल सेल्स में, उसके बाद बहुत धीरे धीरे करके ही वो ख़त्म होता है। सो, यही एग्जाम्पल यहाँ पर एनारोबिक रेस्पिरेशन में दिया हुआ है, बिकॉज ये जो सिनेरियो है, ये जो केस है, this is a case of anaerobic respiration, यानी कि हमारे बॉडी में भी एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है एक पर्टिकुलर कंडीशन में, एक पर्टिकुलर सिचुएशन में। नाउ सर वही चीजें यहाँ पर लिखी हुई है। Sometimes when there is no oxygen in our muscle cells, the pyruvate breaks down into lactic acid. Sorry, that is also 3 carbon. Sorry, हाँ, हाँ मैंने 3 कार्बन ही बोला ना, हाँ ओके। This build up, अच्छा 2 carbon is ethanol, C2H5OH. Now this build up of lactic acid in muscle during certain activity causes cramp. Same चीज जो मैंने आप लोगों को बताई। अब देखो ये लड़का ये अचानक से दौड़ने चला गया होगा और उसको अचानक से मसल में क्रैम्प्स आ गया। वैसे तो मुझे लग रहा है ये नाटक कर रहा है, ये गिर विर गया है और उसके घुटने में चोट आई है, क्योंकि ऐसे ही नहीं कोई दौड़ते दौड़ते बैठ जाता है, आ, आ करने लगता है। ये तो थोड़ा सा ओवर दिखा दिया। हमें क्रैम्प्स कब आते हैं, जब धीरे धीरे करके ना लैक्टिक एसिड एक्यूमुलेट होता रहता है, होता रहता है, फिर जब हम थोड़ा सा रेस्टिंग स्टेज में आते हैं, थोड़ा सा हम शांत हो जाते हैं, हमारी फिजिकल एक्टिविटी थोड़ी सी धीमी पड़ जाती है, तब जाके हमें वो फील होता है कि हमें लेग्स में क्रैम्प्स आ गए हैं। और भी बाकी मसल्स में, शोल्डर है, बाइसेप्स है, ट्राइसेप्स है, ओके। तो जो भी मसल्स का ज़्यादा यूज़ होता है ना जिस भी तरह की एक्सरसाइज में, उन मसल्स में क्रैम्प्स जल्दी आ जाते हैं। दिस इज द रीज़न। अब देखो इस पूरे स्लाइड में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आप लोगों के लिए है वो है ये वाला चार्ट। कुछ नहीं तो कम से कम ये वाला चार्ट आप लोगों को बाय हार्ट कर लेना है, बिल्कुल अच्छे से रट लेना है। आंखें बंद करो और इसकी पिक्चर क्लिक कर लो अपने आंखों में और इसे सेव करके रखो, क्योंकि इस चार्ट से कम से कम कुछ भी नहीं तो 6-7 क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं आपके बोर्ड एग्जाम्स में। इस बार भी ये क्वेश्चन आया था और हर साल इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आ ही जाएगा। इतना बढ़िया ये चार्ट है, इसमें सारी चीजें हैं एक तरह से रेस्पिरेशन के बारे में। सबसे पहले ग्लूकोज जो कि एक सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल है, साइटोप्लाज्म के अंदर वो कन्वर्ट हो जाएगा पायरुवेट में, प्लस एनर्जी रिलीज करेगा। फिर पायरुवेट चेंज हो जाएगा इथेनॉल प्लस कार्बन डाइऑक्साइड में, अगर उसे ऑक्सीजन नहीं मिल रही है तो, और एनर्जी फिर वहां पर भी रिलीज होगी पर कम अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी। अगर ऑक्सीजन नहीं है हमारे मसल सेल्स में तो लैक्टिक एसिड बनेगा, प्लस वहां पर भी एनर्जी रिलीज होगी।
और अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो ये चीज़, ये प्रोसेस हमारे सेल के माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर के साथ-साथ एनर्जी भी रिलीज हो जाती है। यानी कि आपको इस चार्ट से 6-7 क्वेश्चंस आराम से सॉल्व करने को मिल जाएंगे। आराम से आप किसी भी तरह का क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व कर सकते हो। मान लो पूछा जाएगा पायरुवेट से लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन जब होता है तो वो कहाँ पर हो रहा है, कौन सी साइट ऑफ, अ, फॉर्मेशन है, मतलब कौन से साइट में वो चीज़ हो रही है। You will say muscle cells. मान लो पूछ लिया जाए पायरुवेट जो है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो रहा है, ये कहाँ पर हो रहा है, यू विल से माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, हर एक वर्ड, हर एक सेंटेंस, हर एक लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग बाय हार्ट कर लोगे। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम लोग। नाउ हर तरह के रेस्पिरेशन में जो पहला स्टेप होता है वो होता है ग्लूकोज का ब्रेकडाउन इनटू पायरुवेट। ये तो आपको अभी भी बताया, और ये जो है ना ये कॉमन स्टेप हो जाता है, ये एरोबिक और एनारोबिक दोनों में आ जाता है, इसलिए ये है कॉमन स्टेप, <coughs> इसीलिए इसे पहला स्टेप भी बोलते हैं। अब आ जाते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन में। एनारोबिक समझ में आ गया। अब देखो एरोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है। This is the respiration in the presence of air to release much energy. यहाँ पर ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब ब्रेकडाउन होता है पायरुवेट का into carbon dioxide and water, तो उसमें जो एनर्जी रिलीज होती है वो ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है। Hence, pyruvate breaks down using oxygen in the mitochondria, giving 3 carbon mol-, carbon dioxide molecule plus water. कहाँ पे हो रहा है ये? माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा है। ईस्ट, ईस्ट में जो एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा वो, सॉरी, एनारोबिक रेस्पिरेशन किस में होगा? ईस्ट के सेल्स में होगा। लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन कहाँ पर होगा? हमारे मसल के सेल्स में होगा। एरोबिक रेस्पिरेशन कहाँ पर होगा? माइटोकॉन्ड्रिया में होगा। एरोबिक रेस्पिरेशन ये सारे एरोबिक ऑर्गेनिजम्स के लिए, चाहे वो ह्यूमंस हो, चाहे वो प्लांट्स हो, चाहे वो कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, अगर वो एरोबिक ऑर्गेनिज्म है, एरोबिक, अ, एनिमल, कोई भी ऑर्गेनिज्म है जो एयर का यूज़ करता है, ऑक्सीजन का यूज़ करता है रेस्पिरेशन के लिए, तो वो उसके सेल के माइटोकॉन्ड्रिया में ही हो रहा होगा, there is no other place. ठीक है, चलिए सेम चार्ट यहाँ पर भी दिया हुआ है, तो इसको आप लोग बाय हार्ट कर लोगे। मैं बार-बार सेम चीज़ रिपीट कर रही हूँ ताकि आप लोगों के ध्यान में वो आए। अब देखो जो एनर्जी रिलीज होती है ना उस सेलुलर Respiration के टाइम पे, that is used immediately to synthesize ATP molecule. जैसे ही एनर्जी रिलीज हुई तुरंत एटीपी मॉलिक्यूल का सिंथेसिस हो गया और इसी एटीपी मॉलिक्यूल को हम कहते हैं एनर्जी करेंसी। क्यों एनर्जी करेंसी बोलते हैं, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपके बोर्ड एग्जाम में, 2 मार्क्स में पूछा जा सकता है। Why ATP molecule is known as energy currency? जिस तरह से आप इंडियन करेंसी, जो हमारे पास पैसे होते हैं, अगर आपके पास बहुत सारे पैसे आ जाए तो आप क्या करोगे? सबसे पहले दौड़ते हुए जाओगे और उसे खर्च करोगे उस चीज़ में जो आपको बहुत टाइम से चाहिए था, है ना, जिस चीज़ की आपको नीड है। मान लो आपको चॉकलेट खाने का बहुत मन था लेकिन मम्मी पापा खाने नहीं दे रहे थे, अचानक से आपको उन्होंने पॉकेट मनी दे दी, बोला जा सिमरन जा, जी ले अपनी ज़िंदगी। तो आप वो ज़िंदगी कैसे जियोगे? बहुत सारे चॉकलेट्स खाने के लिए, उसे खरीदने के लिए, वो सारे पैसे स्पेंड करने के लिए। सारे नहीं तो कुछ पैसे आप उसमें स्पेंड ज़रूर करोगे। उसके अलावा जो भी आपकी नीड्स होगी आप बारी-बारी करके एक लिस्ट बना लोगे। तो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पे क्या है, सेकंड पे क्या है, थर्ड पे क्या है, धीरे-धीरे करके आप एक बजट बना लोगे, है ना। तो यानी कि आप उस करेंसी को अपने हिसाब से यूज कर रहे हो, अपने हिसाब से स्पेंड कर रहे हो। In the same way ATP molecule को एज अ एनर्जी करेंसी हम किस चीज में यूज करते हैं? सेलुलर एक्टिविटीज में। हर एक सेल के पास जब एटीपी मॉलिक्यूल सिंथेसाइज हो जाता है तब उस सेल को पता होता है कि फिलहाल बॉडी को किस चीज़ की नीड है, अभी फिलहाल कौन सा प्रोसेस हमें तुरंत शुरू कर देना चाहिए ताकि ये वाला सेलुलर एक्टिविटी बिल्कुल भी हिंडर ना करे और तुरंत से सारे प्रोसेसेस स्टार्ट हो जाए। सो एडीपी से और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के हेल्प से एटीपी का सिंथेसिस हो जाता है। Now ATP is used to fuel होगा यहाँ पे, रुको, it is fuel not फुले। So ATP is used to fuel all other cellular activities. When the terminal phosphate linkage in ATP is broken using water and energy is released. कितनी energy? 30.5 kilojoule per mole. It drive the endothermic reaction in cell. ये थोड़ा सा आपके लिए हाई लेवल का हो गया, बट ठीक है, कोई बात नहीं। एंडोथर्मिक रिएक्शंस और एक्सोथर्मिक रिएक्शंस के बीच में क्या डिफरेंस होता है आप लोगों को ये पता होना चाहिए। जब एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है तो एनर्जी रिलीज होती है, जब एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है तो एनर्जी अब्सॉर्ब होती है। ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है, सेल में एंडोथर्मिक रिएक्शन होना जरूरी होता है ताकि एनर्जी वो अब्सॉर्ब कर सके, तो वही हो रहा है एटीपी को यूज करके।
Now, a battery is used to obtain mechanical energy, light energy, electrical energy. उसी तरह से एटीपी को भी यूज़ किया जा सकता है मसल कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, प्रोटीन के, के सिंथेसिस के लिए या नर्व इम्पल्सेस को कंडक्ट करने के लिए। चलो मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल देती हूँ। मान लो आप ना भूख हड़ताल पे चले गए, आपकी मम्मी ने आपको बहुत ज़ोर से डांट दिया, आपके रिजल्ट्स अभी आए ना कुछ ही दिन पहले, तो मान लो जो बच्चों के रिजल्ट अच्छे नहीं आए उन बच्चों के मम्मी पापा ने उनको अच्छे से डांट दिया, ठीक है, और गुस्से में वो बच्चे क्या कर, करने लगे, मैं नहीं खाऊँगा खाना, मुझे बहुत डांट पड़ी है, मैं तो बिल्कुल नहीं खाने वाला। और मम्मी पापा डबल गुस्से में, जा मत खा, जा रह, रहे रहो ऐसे ऐसे ही रहो तुम, ठीक है। तो वो एक दिन दो दिन हो गया, दो दिन तक तो मम्मियाँ नहीं छोड़ती है, मतलब वो खिला ही देती है कुछ ना कुछ करके, लेकिन चलो फिर भी ठीक है, एक एग्जाम्पल, एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन ले लेते हैं कि वो बच्चा जो है वो दो दिन तक खाना नहीं खाया। अब वो तीसरे दिन से क्या, किस तरह के चेंजेस आएँगे उसके बॉडी में? सबसे पहले तो उससे बहुत ज़्यादा वीकनेस आएगी, वो सो के उठेगा तो उसको उठने का मन ही नहीं करेगा, बेड से बाहर निकलने का मन ही नहीं करेगा, बिकॉज बॉडी वीक हो गई है, लेथार्जिक फील करेगा वो पूरे दिन तक, बहुत ही डल सा साउंड करेगा, उसको पढ़ने में मन नहीं लगेगा, वो कोई भी चीज़ पढ़ रहा होगा ना तो उसको समझ में नहीं आ रही होगी। कभी-कभी होता है ना हम लोगों के साथ भी, स्पेशली जब खाना अगर अच्छे से पेट भर के खा लो, नींद बड़ी आती है, उस टाइम पे अगर कोई कुछ पढ़ा भी रहा है ना सामने तो बस सुन रहे हैं, समझ कुछ नहीं आ रहा, देख रहे हैं बोर्ड पे, समझ कुछ नहीं आ रहा, ठीक है, तो ये चीज़ें हो जाती है। दो दिन तीन दिन खाना नहीं खाया तो क्या नहीं हुआ, न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब नहीं हुए, न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब ही नहीं हुए तो ग्लूकोज ही नहीं जब बन रहा है तो ग्लूकोज से पायरुवेट में कन्वर्जन कैसे होगा भाई साहब, और पायरुवेट से कन्वर्जन नहीं हो रहा है तो पायरुवेट कैसे carbon dioxide plus water plus energy release करेगा, नहीं कर पाएगा ना, एटीपी का फॉर्मेशन ही नहीं हो पाया, एनर्जी करेंसी ही नहीं मिली सेल को, अब वो करेंसी ही नहीं मिलेगी सेल को तो वो कैसे सारी सेलुलर एक्टिविटीज करवा पाएगा। नर्व इम्पल्सेस कंडक्ट नहीं होंगे। नर्व इम्पल्सेस क्या जरूरी होते हैं, इंफॉर्मेशन पहुंचाना ब्रेन तक, ठीक है। आप पढ़ रहे हो, आप सुन रहे हो, आप देख रहे हो, समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है, नर्व इम्पल्सेस प्रॉपरली कंडक्ट नहीं हो पा रहे, मसल कॉन्ट्रैक्शन, उन दो दिनों के बाद अगर कोई आ, आके उन उस बच्चे के साथ लड़ाई करने लगे ना, वो बच्चा पिट जाएगा बुरी तरह से, क्योंकि उसके पास बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है, कोई मसल कॉन्ट्रैक्शन कुछ नहीं कर पा रहा है। वो कहेगा हाँ यार मार दो, जितना मारना है मार दो, जाओ यहाँ से, ठीक है। तो इस तरह की कंडीशन हो जाएगी। तो समझ में आ रहा है इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कितना ज़्यादा ज़रूरी है प्रॉपर डाइट या फिर अच्छे न्यूट्रिएंट वाला न्यूट्रिएंट रिच फूड लेने के लिए, ठीक है। जितना ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स आप लोगे, जितना बैलेंस डाइट आप लोगे, जितना प्रॉपर तरीके से आप खाना खाओगे, उतना ज़्यादा ग्लूकोज का फॉर्मेशन होगा आपकी बॉडी में, और वही ग्लूकोज Respiration के थ्रू क्या होगा, पायरुवेट में कन्वर्ट होगा, और वही पायरुवेट क्या करेगा, एटीपी का फॉर्मेशन करवाएगा एनर्जी रिलीज करने के बाद। तो it's a very long process. जब आप अगले साल इलेवेंथ में जाओगे और, अ, मान लो अगर किसी भी वजह से आपने बायो चूज कर लिया इलेवेंथ में, तब आपको पता चलेगा कि Respiration आखिर है क्या, कितना डरावना सा प्रोसेस है। मतलब मैं अभी आपको डरा नहीं रही हूँ, अभी जैसे एक लेक्चर में आपने पूरा Respiration पढ़ लिया ना, वहाँ पे Respiration is a whole new chapter, और वो भी सिर्फ प्लांट्स का, एंड ह्यूमंस का तो अलग है, प्लांट्स का अलग है, ठीक है। तो फिर आप देखोगे कि कितना लंबा प्रोसेस है ये। यहाँ पे तो मैं शॉर्ट में आप लोगों को समझा रही हूँ जितना आप लोगों का सिलेबस है। सो देखो, एडीपी प्लस फॉस्फेट एनर्जी के प्रेजेंस में वो किस चीज़ में कन्वर्ट होता है, एटीपी में कन्वर्ट होता है। अब समझ में आ गया एनर्जी करेंसी क्यों बोलते हैं एटीपी को, और एटीपी का कहाँ कहाँ पे यूज होता है, सेलुलर एक्टिविटीज किस तरह की होती है। चलिए आगे चलते हैं। <coughs> नाउ Respiration तो हमें समझ में आ गया भैया। अब हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे गैसेस एक्सचेंज होते हैं प्लांट्स में, कैसे Respiration का प्रोसेस एक्चुअल में होना शुरू होता है। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम स्टोमेटा से। स्टोमेटा क्या है? ग्रीन लीव्स में जो टाइनी पोर्स प्रेजेंट होते हैं जिसके वजह से गैसेस एक्सचेंज हो पाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर आता है, ऑक्सीजन बाहर जाता है, ये स्ट्रक्चर कहलाता है स्टोमेटा। तो इसमें क्या है, carbon dioxide and oxygen are exchange by diffusion. Diffusion किस तरह का प्रोसेस होता है? डिफ्यूजन इज अ प्रोसेस जिसमें पार्टिकल्स अपने हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करते हैं। मान लो परफ्यूम या फिर रूम स्प्रे आपने स्प्रे किया अपने रूम में, तो उस रूम स्प्रे के जो बॉटल के अंदर जो लिक्विड है ना, वो ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन में है in comparison to the particles present in your room, ठीक है। तो जैसे ही वो सारे पार्टिकल्स अपने हायर कॉन्सेंट्रेशन से स्प्रे के थ्रू बाहर निकलेंगे, लोअर कॉन्सेंट्रेशन में जाएँगे, फटाफट से मूवमेंट होगी और फिर आप within no time, within seconds आप देखोगे कि पूरे रूम में खुशबू फैल गई है। तो क्या है, वो खुशबू वाले जो पार्टिकल्स हैं वो सारे रूम में जल्दी जल्दी डिफ्यूज कर गए, ठीक है। तो this is the process of diffusion. उसी तरह से होता है जब प्लांट के, अ, प्लांट के ग्रीन लीव्स में जो स्टोमेटा प्रेजेंट है, उन स्टोमेटा के अंदर फटाफट से कार्बन डाइऑक्साइड अंदर की तरफ जाता है और ऑक्सीजन बाहर की तरफ चला जाता है। नाउ Uh, the large intercellular spaces in leaves help the cells in contact with air. Day time में देखो क्या होता है, during day carbon dioxide that is formed by respiration is used for photosynthesis. अभी जस्ट मैंने आपको बताया ना एरोबिक Respiration में क्या बन रहा है, एरोबिक Respiration हो रही है तो पायरुवेट चेंज हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड में, वाटर में और एनर्जी रिलीज हो रही है। तो <coughs> वही कार्बन डाइऑक्साइड जो Respiration के टाइम पे बना, वही कार्बन डाइऑक्साइड यूज अप हो जाता है फोटोसिंथेसिस के टाइम पे by plants. So carbon dioxide is not released but O2 is released. तो इसी वजह से क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड तो यूज अप हो गया, बचा क्या, ऑक्सीजन बचा, तो वही ऑक्सीजन रिलीज हो जाता है, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि प्लांट्स हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, डिफॉरेस्टेशन नहीं करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्लांट्स उगाने चाहिए, ठीक है। चलो नाइट के टाइम में लेकिन भाई सीन कुछ और है, नाइट के टाइम पे फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकती है ना, कैसे होगी, सनलाइट का प्रेजेंस ही नहीं है, सनलाइट नहीं है, नो फोटोसिंथेसिस नो सनलाइट। अब अगर सनलाइट नहीं है, फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड तो यूज अप हुआ ही नहीं, जिसके वजह से रात के समय में प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड भी एमिट करते हैं। So CO2 is released out but oxygen is not released. इसीलिए पुराने ज़मानों में कहा जाता था ना, मतलब पुराने लोग जो थोड़े से हमारे ग्रैंड पेरेंट्स टाइप है, आपने कभी तो सुना होगा बचपन में या फिर जब गांव गए होगे कभी तो सुना होगा, शाम होते ही वो लोग ना प्लांट्स को टच करने से मना करते हैं, कहते हैं उस पेड़ वेड़ के पास मत जाओ, प्लांट्स के पास मत जाओ, उनके पास कोई साइंटिफिक लॉजिक नहीं होता। हम पूछते हैं क्यों नहीं जाना चाहिए, तो वो कहते थे ना प्लांट सो रहे हैं तो उनको डिस्टर्ब मत करो, जैसे हम लोग सोते रात को वैसे शाम होते ही वो सो जाते हैं, तो उनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। So this is not the reason obviously. तो रीज़न क्या है, साइंटिफिक रीज़न इस ची-, इस चीज़ के पीछे ये है बच्चों कि जैसे ही शाम होती है और सनलाइट ख़त्म हो जाता है, sunlight is not present over there, वैसे ही फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस बंद हो जाता है। और जैसे ही फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस बंद होगा, कार्बन डाइऑक्साइड यूज ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि Respiration is occurring all the time, हर समय Respiration हो रहा है, पर फोटोसिंथेसिस सिर्फ और सिर्फ in the presence of sunlight ही हो सकती है। तो उस टाइम पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही होती है। तो हम अगर प्लांट्स के पास जाएंगे रात के टाइम पे, शाम के टाइम पे, तो हमें ऑक्सीजन की जगह कार्बन डाइऑक्साइड मिल रहा होगा, which is not good for our health. Carbon dioxide एक तरह से हमारे लिए एक वेस्ट गैस है जो हम खुद एमिट करते हैं। तो जो हम खुद एमिट आउट कर रहे हैं वही चीज हम उसी गैस के पास हम क्यों जाना चाहेंगे, ठीक है। तो this is the reason why we are not allowed to go near the plants during night time. चलिए तो ये समझ में आ गया, यहाँ पे डे और नाइट के बीच का डिफरेंस है according to the respiration process. आगे चलो, गैस एक्सचेंज एनिमल्स में कैसे होता है एक जनरलाइज्ड आइडिया देख लेते हैं, उसके बाद ह्यूमन में रेस्पिरेटरी सिस्टम हम लोग कवर कर लेंगे। अक्वेटिक एनिमल्स ब्रीथ करते हैं डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो वाटर में प्रेजेंट। वाटर क्या है भाई, एच टू ओ ही तो है, एच टू ओ के अलावा भी उसमें बहुत सारे डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन भी प्रेजेंट होते हैं। तो वही ऑक्सीजन अक्वेटिक एनिमल्स लेते हैं ताकि वो रेस्पायर कर सके। So they may be okay in fishes. अब देखो फिशेस में क्या हो रहा है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन उनका गिल्स होता है, ठीक है, और गिल्स के पास क्या है, गिल स्लिट्स है। गिल स्लिट्स के ऊपर ही ओपरकुलम जैसी एक कवरिंग होती है, एक कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे कहते हैं ओपरकुलम। अब जब वो ब्रीथ कर, देखो यहाँ पे ये देख रहे हो, ये है ओपरकुलम और ये क्या है, गिल स्लिट है, ठीक है। अब ब्रीदिंग के टाइम पर फिशेस क्या करते हैं, अपना माउथ ओपन और क्लोज करते हैं। जिनके पास भी एक्वेरियम है, जिनके भी घर पे एक्वेरियम है या कभी भी एक्वेरियम देखा होगा, क्योंकि ऐसे सीज एंड रिवर्स में फिशेस को इतना ऑब्जर्व कर पाना इज मुश्किल, ठीक है। तो आपने देखा होगा एक्वेरियम में फिशेस कैसे करती है, ऐसे माउथ ऐसे करते हैं ना, ओपन एंड क्लोज करती रहती है, ऐसे ऐसा ऐसा हमेशा उनका मुंह जो है वो खुलता बंद होता रहता है। वो क्या कर रही है, वो एक्चुअल में ब्रीदिंग कर रही है थ्रू देयर माउथ, और वो सारा वाटर जो है वो पंप करेगा सारे डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को टू देयर गिल्स, ठीक है। वो जितना भी वाटर वो इनटेक कर रही है उसमें जितना भी ऑक्सीजन, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन प्रेजेंट है, वो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन पंप बैक हो जाता है उनके गिल्स में। देखो यहाँ पर लिखा है gill slits for operculum in a coordinated manner and timing. एक पर्टिकुलर टाइमिंग होती है, एक, एक कोऑर्डिनेशन होता है जिसमें वो माउथ को ओपन एंड क्लोज कर रहे हैं। So they take in water through mouth and pump over the gill. अब वही गिल में dissolved oxygen is taken up by blood, जो उनके बॉडी में ब्लड है उसमें सारा डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन उसी पानी का चला गया, फिर से वो वाटर जो है वो पंप बैक हो जाएगा माउथ के through. So the amount of dissolved oxygen is lower than that in the air. So the rate of breathing in aquatic organism is fast, faster than the terrestrial organism. एक और चीज, जैसे हम सांस ले रहे होते हैं, आराम से दो चार सेकंड लेकर सांस लिया, सांस छोड़ा, आराम से, बहुत टाइम है ना हमारे पास, क्योंकि एयर का जो, एयर में जो, अ, ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन है वो ज़्यादा है, पानी में जो ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन होता है वो थोड़ा सा कम होता है कंपैरेटिव टू एयर। तो पानी में रहने वाले लोगों को जल्दी जल्दी सांस लेना होता है, जल्दी जल्दी ब्रीदिंग रेट उनकी ज़्यादा होती है। तो तभी आप लोगों ने देखा होगा हम तो आराम से सांस ले रहे हैं, बहुत सारे सेकंड्स में सांस ले रहे हैं, पर फिशेस को जब आप ऐसा मुंह चलाते हुए देखते होगे बहुत फास्ट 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 उनका माउथ ओपन क्लोज होता होगा, ऐसा ऐसा करके, है ना। जल्दी जल्दी उनको, उनकी ब्रीदिंग रेट जल्दी होनी चाहिए ताकि वो एडिक्वेट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन अपनी बॉडी में ले सके और उनका रेस्पिरेशन का प्रोसेस अच्छे तरीके से कैरी आउट हो सके। <clears throat> नाउ टेरेस्ट्रियल एनिमल्स में देखो क्या होता है, अलग-अलग तरह के ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं अलग-अलग तरह के टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स में, जो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को वो ब्रीद इन कर सकते हैं। अब देखो जितने भी टाइप ऑफ ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स में ब्रीदिंग के लिए या रेस्पिरेशन के लिए, उन सारे ही ऑर्गन्स में एक खास बात होती है, वो इंक्रीज करते हैं सरफेस एरिया को ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन वो कंज्यूम कर सके, इनटेक कर सके। So the surface of respiratory organ is very fine and delicate for easy gas exchange. जितनी पतली और सॉफ्ट सी ऑर्गन होगी उतना आसानी से गैसेस का एक्सचेंज हो पाएगा। To protect this surface it is placed within the body. Obviously हमारे, अ, लंग्स जो हैं बॉडी के बाहर थोड़ी ना हैंग कर रहे हैं, कानों में हम झुमके थोड़ी ना लंग्स के पहन के आ रहे हैं ना, बॉडी के अंदर होगा, प्रोटेक्टेड रहेगा, तभी तो गैसेस अच्छे तरीके से एक्सचेंज हो पाएंगे। Now some passages are necessary to carry air in and out of the respiratory organ. Passages यानी कि कुछ ऐसे रास्ते होने चाहिए जिसके वजह से एयर जो है इजीली बॉडी के अंदर उस रेस्पिरेटरी ऑर्गन तक पहुंच जाए, गैस एक्सचेंज कर पाए और जो एक्सचेंज हुआ वाला गैस है वो बॉडी के बाहर निकल सके। सो रेस्पिरेटरी पैसेजेस भी इंपॉर्टेंट होते हैं। अब हम आ जाते हैं ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम पे, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। शुरू से हम लोग पढ़ेंगे, बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे। हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है ना बच्चों, हम शुरू कैसे करते हैं रेस्पिरेशन करना, सांस लेने से शुरू करते हैं, यानी ब्रीदिंग से। ब्रीदिंग हम कैसे करेंगे, सांस लिया, कौन सा ऑर्गन इन्वॉल्व है इस चीज में, इस प्रोसेस में कौन सा ऑर्गन इन्वॉल्व है, हमारे नोज, नोज के नॉस्ट्रिल्स, ठीक है। तो सबसे पहले we will study about the nostrils. तो वैसे तो we know कि ये, ये इन्वॉल्व करता है लंग्स और एयर पैसेज। एयर पैसेज कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, फ्रॉम, यहाँ पे फ्रॉम होगा from nostrils through which air is taken into body. Air passage यानी कि नॉस्ट्रल के अंदर से लेकर लंग्स पहुँचने तक का जितना भी रास्ता है, it is lined with fine hairs and mucus to filter the air. हमारे नॉस्ट्रल के अंदर जो लेयर है, जो लाइनिंग है, वो म्यूकस और छोटे-छोटे फाइन हेयर्स के बनी हुई है। क्यों? क्योंकि हमारे एयर में अब तो पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ये तो आप लोगों की को भी पता है। जहाँ पर फ्रेश एयर होती है वहाँ पर भी बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, तो सोचो पोल्यूटेड एयर में तो कितने ही ज़्यादा फाइन डस्ट पार्टिकल्स होंगे। ऐसे डस्ट पार्टिकल्स को हम क्या बोलते हैं? पार्टिकुलेट मैटर बोलते हैं, जो हर टाइम, पूरे टाइम कॉन्स्टेंटली एयर में सस्पेंडेड होता है, ठीक है, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर एसपीएम, जो आगे हायर स्टडीज में आप लोग पढ़ोगे। दिखता भी नहीं है वो कितने फाइन होते हैं, वो 10 माइक्रॉन्स, 2.5 माइक्रॉन्स के होते हैं। सो, ऐसे पार्टिकल्स का बॉडी के अंदर जाना इज नॉट गुड। तो ऐसे पार्टिकल को फिल्टर आउट करना, मतलब, अ, एसपीएम तो बहुत ही ज़्यादा छोटे हो गए, वो तो हम शायद फिल्टर आउट करने की उसकी कैपेबिलिटी भी नहीं होगी, पर फिर भी कुछ जो उससे ज़्यादा, अ, कम फाइन पर्टिकुलेट मैटर्स हैं और जो कम डस्ट पार्टिकल्स हैं, वो सारे डस्ट पार्टिकल्स इजीली हमारे म्यू-, न-, नॉस्ट्रल्स के अंदर जो हेयर की लाइनिंग है और म्यूकस की लाइनिंग है वो उसे ट्रैप कर सकता है, जिसके वजह से वो फिल्टर आउट हो जाएगा एयर और एयर आसानी से अंदर जा सकेगा, थोड़ा सा प्योर एयर जा सकेगा। इसीलिए कहते हैं ना ज़्यादा से ज़्यादा, अ, ऐसे जगहों पर रहना चाहिए जहाँ पे ट्रीज़ हैं, जहाँ पे कम पोल्यूशन है। क्यों? ताकि हम जो सांस ले रहे हैं वो एक प्योर ऑक्सीजन ले पाए और ज़्यादा से मतलब, अ, हमारा जो नॉस्ट्रल है उसे बहुत ज़्यादा एफर्ट ना करना पड़े, क्योंकि चाहे कितना भी फिल्टर आउट कर लो कुछ ना कुछ डस्ट पार्टिकल्स तो अंदर चले ही जाएँगे। नाउ कंडक्शन कैसे होती है एयर की थ्रू द पैसेज, अब पूरा कंडक्शन आप लोगों को याद करना है क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। स्टार्टिंग फ्रॉम द नॉस्ट्रल्स, उसके बाद आता है नेजल पैसेज, यानी कि नॉस्ट्रल से जस्ट ऊपर जो बाकी का नोज का एरिया है ना अंदर की तरफ, that is known as nasal passage. जैसे ही नेजल पैसेज खत्म होता है, देखो यहाँ पे देखो, जैसे ही नेजल पैसेज खत्म होता है वैसे आ जाता है फेरिंग्स का पोर्शन। ये आ जाए फेरिंग्स का पोर्शन, टी शेप का एक स्ट्रक्चर होता है जो अलाउ करता है हमारे एयर को अंदर जाने के लिए। फेरिंग्स के बाद आ जाता है एक लैरिंग्स का पोर्शन। लैरिंग्स देख रहे हो आप, एक फेरिंग्स के ऊपर ढक्कन जैसा प्रेजेंट है, फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। वही लैरिंग्स रिस्पॉन्सिबल होता है जो हमारे गले से आवाज निकल रही है ना, वह, वो उसी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। That is why larynx is also known as voice box और साउंड बॉक्स और आर ऑफ आवर बॉडी।
अब लैरिंग्स के बाद सीधे आ जाते हैं हम ट्रैकिया पे। ट्रैकिया जिसका दूसरा नाम है विंड पाइप। ट्रैकिया का दूसरा नाम क्या है? Trachea is also known as wind pipe, ठीक है। तो ये विंड पाइप क्या कर रहा है? विंड को, एयर को, ऑक्सीजन को कंडक्ट कर रहा है through the nasal passage towards our lungs. Trachea के आगे कुछ एक ब्रांच निकल के आ जाती है जिसे हम कहते हैं ब्रोंकाई। तो दो ब्रांचेस निकल के आती है जो चली जाती है लेफ्ट एंड राइट लंग्स के पास। तो उसी तरह उनका भी नाम है लेफ्ट एंड राइट ब्रोंकाई। तो ये जो दो ब्रांचिंग देख रहे हो, this is the bronchi. Bronchi के बाद आ जाता है ब्रोंकियोल्स। लंग्स के अंदर जाने के बाद वही ब्रोंकाई बहुत सारे ब्रांचेस में, सब डिविजन्स में, सब ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है, उसी को कहते हैं ब्रोंकियोल्स। अब जैसे ही जहां पर ब्रोंकियोल्स एंड हो रहे हैं ना लंग्स के अंदर, वहां पे उस एंडिंग में एक बलून जैसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। जैसे मान लो ये ट्रैकिया है, ये ट्रैकिया है और ये डिवाइड हो गया दो ब्रोंकाई में, ये लंग्स है, ये लंग्स है। ये यहाँ पे डिवाइड होने के बाद ये कई सारे ब्रोंकियोल्स में डिवाइड हो गया, ठीक है। <coughs> अब देखो जहां पे हर एक ब्रोंकियोल की एंडिंग होगी ना, वहां पर क्या हो रहा होगा, वहां पे क्या हो रहा होगा, उस एंडिंग में एक छोटे-छोटे बलून जैसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होंगे। बलून फुलाते हो ना, बलून को क्यों फुलाते हो, एयर अंदर जाता है तो वो खुद ब खुद फूल जाता है। तो उसी स्ट्रक्चर को बोला जाता है एल्वियोलाई। क्या बोला जाता है उस स्ट्रक्चर को? एल्वियोलाई बोला जाता है। एल्वियोलाई का काम होता है उस जितना भी हम रेस्पिरेशन कर, करने के लिए एयर का इंटेक कर रहे हैं वो सारा एयर भरता है, that gets filled up inside the alveoli. और एल्वियोलाई ही वो जगह है, it is the site of respiration. वहीं पे एक्चुअल में असली रेस्पिरेशन वहां पे होता है। अभी तक जितना कुछ भी हम कर रहे थे that was part of breathing. There is a difference between breathing and respiration, जो आगे हायर क्लासेस में पढ़ोगे। इतना अभी के क्लास के लिए इतना ही समझो कि breathing is a part of respiration और रेस्पिरेशन, असली रेस्पिरेशन हो रहा होता है हमारे एल्वियोलाई में। एल्वियोलाई जो है, जो छोटे-छोटे बलून जैसे स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया, वहां पे ना हमारी बॉडी के जितने भी ब्लड वेसल्स हैं, जो सबसे फाइन ब्लड वेसल्स होते हैं, उन्हें बोला जाता है कैपिलरीज। तो वो एल्वियोलाई से कनेक्टेड होते हैं। अब बताओ कि बॉडी के सारे ब्लड वेसल्स या फिर कैपिलरीज का काम क्या होता है? ऑक्सीजन को बॉडी में पहुंचाना, बॉडी के हर एक सेल पे पहुंचाना, और हर एक सेल जो सेलुलर एक्टिविटी करके कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहा है, रेस्पिरेशन करके कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहा है, वो कैसे बॉडी के बाहर जाएगी?
ब्लड वेसल के थ्रू ही तो बाहर जाएगी, और वही ब्लड वेसल जब पहुंचता है एल्वियोलाई के पास तब जाके एल्वियोलाई में गैसियस एक्सचेंज होता है। यानी कि जो बाहर से हमने ऑक्सीजन का इंटेक किया वो एल्वियोलाई के थ्रू चला गया ब्लड वेसल्स के थ्रू हमारे बॉडी के अंदर, और बॉडी में जितना कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हुआ वो ब्लड वेसल के थ्रू पहुंच गया एल्वियोलाई के पास, और वहां पे एक्सचेंज हो गए, वो फिर से एल्वियोलाई के थ्रू हमारे नॉस्ट्रल्स के बाहर आ जाता है जब हम एक्सहेल करते हैं। तो यानी कि जितनी बार भी आप इनहेल कर रहे हो, अभी सांस खींचो, मैंने सांस खींचा, मेरे बॉडी के अंदर चला गया बहुत सारा ऑक्सीजन। अब मैं एक्सहेल करती हूँ, अब जैसे मैंने एक्सहेल किया मेरी बॉडी के अंदर जितना भी कार्बन डाइऑक्साइड था ब्लड वेसल के थ्रू वो बाहर आ गया। और ये सारी चीजें कहाँ से हो रही है? ये सब कुछ हमारे एल्वियोलाई के थ्रू हो रहा है, क्योंकि एल्वियोलाई जो बना है ना वो बहुत ही थिन मेम्ब्रेनस कवरिंग से बना है, बहुत पतली सी मेम्ब्रेन है। तो इसके वजह से एक प्रेशर, प्रेशर डिफरेंशियल क्रिएट हो जाता है, प्रेशर में डिफरेंस आ जाता है, जिसके वजह से ऑक्सीजन अंदर चला जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चला जाता है। डिफ्यूजन का ही टेक्निक होता है, बहुत ज़्यादा डिटेल में भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर ऐसे कोई क्वेश्चन मैंने देख लिए कि बोर्ड्स में आए हैं कि पूरा मैकेनिज्म समझाओ तो मैं अलग से आपको समझा दूंगी। चलिए नाउ एक और इम्पॉर्टेंट बात, जो हमारा ट्रैकिया है ना उसका जो कार्टिलेज है वो जिस कार्टिलेज से बना हुआ होता है वो रिंग जैसा स्ट्रक्चर का होता है। रिंग्स क्यों प्रेजेंट होते हैं हमारे ट्रैकिया में? अब देखो मैं कौन सा एग्जाम्पल दूं, एक चीज होती है उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, एक ऐसी पाइप देखा है जिसमें बहुत सारे रिंग्स होते हैं ताकि आप उसको इजीली फोल्ड कर सको या फिर इजीली उसको ट्विस्ट कर सको। तो कितना भी आप उसको उसके साथ कुछ भी करोगे ना वो उसका शेप खराब नहीं होगा, वो जैसा है वो वैसा ही रहता है। सेम चीज़ हमारे ट्रैकिया के साथ होती है। अगर उसमें रिंग्स प्रेजेंट है ना तो अगर कभी ऐसा हुआ कि मान लो ऑक्सीजन की कमी हो गई और लंग्स में प्रॉपर ऑक्सीजन पहुंच नहीं पा रहा है तो भी लंग्स कोलैप्स नहीं करेंगे, ठीक है। तो क्या होता है इसका reason? Rings of cartilage in the throat and trachea prevent collapsing of air passage. Air का जो पैसेज है उसमें अगर एयर का प्रेजेंस नहीं भी होगा तो भी वो कोलैप्स नहीं करेगा, वो अचानक से चिपक नहीं जाएगा आपस में, ठीक है। रिंग्स इस वजह से प्रेजेंट होते हैं उसमें। अब देखो ये जितनी भी चीजें मैंने आपको समझा दी ना, वही चीज सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। लंग्स के अंदर जो पैसेज है वो डिवाइड हो जाएगा छोटे-छोटे ट्यूब्स में, जिसे हम ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल्स बोलते हैं। ब्रोंक्यूल जहाँ पे टर्मिनेट करेगा, टर्मिनेट का मतलब होता है एंड, जहाँ पे एंड करेगा वहाँ पे एक बलून जैसा स्ट्रक्चर होगा जिसे हम एल्वियोलाई बोलते हैं, और गैसियस एक्सचेंज उसी सरफेस ऑफ एल्वियोलाई में हो रही होती है, जो अभी मैंने आपको बताया। एल्वियोलाई के जो वॉल्स होते हैं उसमें बहुत सारा नेटवर्क ऑफ ब्लड वेसल होता है, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। नाउ अब देखो एक, अ, ये वाला ब्रीदिंग मैकेनिज्म एक बार देख लेते हैं। जब हम लोग ब्रीथ इन करते हैं, यानी सांस अंदर ले रहे होते हैं, तो क्या चेंजेस आते हैं हमारे बॉडी में। हमारा जो रिब केज है ना, हमारे रिब्स ऊपर की तरफ लिफ्ट हो जाते हैं। सांस लेकर देखो, मैंने सांस लिया, रिब्स बाहर की तरफ निकले, आउट हो गए। और जो डायफ्राम है, डायफ्राम वो स्ट्रक्चर है जो हमारे चेस्ट रीजन को हमारे एब्डोमेन के बीच में डिफ्रेंशिएट करता है। तो हमारा डायफ्राम ना फ्लैट हो गया, सांस, इसीलिए कहते हैं ना वो वाला एड नहीं आता, मैकडॉवल्स का एड है या सिग्नेचर किसी का तो एड है जिसमें वो सारे जो लड़के हैं लड़की को देखकर सांस खींच लेते हैं और पेट अपना अंदर कर लेते हैं, फ्लैट हो जाता है डायफ्राम उनका, ठीक है, याद आया? अब इसी चीज से याद रखना, उस वाले एड से याद रखना, जब आप सांस लोगे तो रिब्स बाहर आएँगे, रिब्स आपके ऊपर की तरफ लिफ्ट होंगे और डायफ्राम फ्लैट हो जाएगा, ठीक है, ribs lifted, diaphragm gets flattened. इसके वजह से जो चेस्ट कैविटी है, चेस्ट कैविटी के, चेस्ट कैविटी में बहुत ज्यादा स्पेस क्रिएट हो जाता है। कहीं पर स्पेस क्रिएट होगा तो उसको स्पेस को फिल करना पड़ेगा ना, कैसे फिल करोगे? सांस अंदर ले रहे हो तो क्या अंदर गया, एयर अंदर गया, तो उस चेस्ट कैविटी में जितना स्पेस क्रिएट हुआ वो स्पेस फिल्ड अप हो गया एयर से। समझ में आ गया क्या हुआ, कैसे हुआ? इंस्पिरेशन जब हमने किया, इनहेलेशन जब हमने किया, हमने सांस लिया तो एयर इनसाइड गया, लंग्स के इनसाइड गया, तो उस टाइम पर क्या चेंजेस आएँगे, रिब्स बाहर आएँगे ताकि चेस्ट कैविटी में जगह बन सके, डायफ्राम हमारा फ्लैट हो जाएगा जिसके वजह से और ज़्यादा जगह क्रिएट हो जाएगी, और उस जगह की वजह से हमारा लंग, हमारे लंग्स के अंदर जितना भी एयर फिल होगा, लंग्स फूलते हैं ना, एक्सपैंड करते हैं, तो उस चेस्ट कैविटी में आसानी से वो एक्सपैंड कर सकेगा। अब जो ब्लड है जो सी ओ टू लेकर आ रहा है हमारे बॉडी के हर एक पार्ट से, वो रिलीज हो जाता है हमारे एल्वियोलाई में, यानी कार्बन डाइऑक्साइड लेकर जो हमारे बॉडी के ब्लड वेसल्स लेकर आ रहे हैं एल्वियोलाई के पास, वो वहाँ पर एक्सचेंज हो गए। Now the oxygen in the alveoli, जो हमने सांस लिया तो सारे एल्वियोलाई में ऑक्सीजन भरा हुआ है, अब वो ऑक्सीजन क्या हो गया, वो रिलीज इन हो गया, रिलीज हो गया अंदर की तरफ ब्लड वेसल्स के अंदर, is taken up by blood in the alveolar blood vessels and is transported to all the body parts. Body के सारे सेल्स के पास ऑक्सीजन पहुँच गया। अब वही ऑक्सीजन क्या करेगा, वही ऑक्सीजन करेगा ग्लूकोज का breakdown into pyruvate, combustion, burning, oxidation of food material, फिर से प्रोसेस स्टार्ट हो गई। फिर क्या हुआ, pyruvate is getting changed into carbon dioxide plus water plus energy, फिर कार्बन डाइऑक्साइड बना, फिर वही कार्बन डाइऑक्साइड हम एक्सहेल आउट करेंगे। समझ में आ गया ब्रीदिंग, Respiration पूरा का पूरा। Now everything is clear, respiration का प्रोसेस सब कुछ क्लियर हो चुका होगा आई होप, प्लांट्स में भी एंड एनिमल्स में भी। बच्चों अगर आज का Respiration का टॉपिक आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया, then please give a like on this, uh, session, on this lecture. अगर कहीं पे भी कुछ भी नहीं समझ में आया या फिर कोई भी डाउट रह गया हो जो आप क्लियर करना चाहते हो, तो आप इसी सेशन के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना ताकि मैं आपको रिप्लाई कर सकूं वहीं पर। और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, साथ में पढ़ाई करो, साथ में डाउट्स क्लियर करो और अच्छे अच्छे नंबर लेकर आओ। अगले सेशन में, अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे सर्कुलेशन के बारे में, ठीक है, transportation in plants and animals. तो चलो मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर में, लाइफ प्रोसेसेस लेक्चर नंबर 4। आज का लेक्चर कैसा लगा ज़रूर बताना। थैंक यू सो मच बच्चों, take care and bye bye.